नमस्कार, आदाब, NewsClick में आपका स्वागत है। आज हम मुद्दा उठाएंगे एक बार फिर आधार का और आधार को नियंत्रित करने वाली जो हमारी केंद्रीय एजेंसी है UIDAI का। बार बार न्यूज़ रिपोर्ट्स में ये बात आती है कि आधार का डेटा सुरक्षित नहीं है। अभी ट्रिब्यून का केस भी सामने आया जिसके बाद UIDAI ने ट्रिब्यून के ट्रिब्यून पे के ऊपर केस तक कर दिया। तो आज हमारे साथ है प्रबीर पुरकायस्थ, हमारे एडिटर इन चीफ, जिनसे हम बात करेंगे कि आधार डेटा आखिरकार सुरक्षित है या नहीं, और अगर नहीं है तो लीक्स कहाँ कहाँ से हो सकते हैं। तो प्रबीर, कहाँ मतलब अगर ट्रिब्यून की बात करी जाए तो उस केस के ऊपर UIDAI ने अब मतलब उस रिपोर्ट के ऊपर UIDAI ने अब केस किया है, तो उससे हमें क्या पता चलता है?
पहली बात तो ये साफ साफ है कि कहीं ना कहीं अथॉरिटी UIDAI अथॉरिटी जो है वो डरी हुई है और इसीलिए उसको दबाने की कोशिश कर रही है। पहली बार नहीं है, वो centre for internet and society की CIS की भी एक बार पहले रिपोर्ट आई थी इसके बारे में कि बहुत सारे आधार डेटा पब्लिक किया जा रहा है और सरकारी एजेंसी के एजेंसीज के द्वारा भी, और इसके ऊपर उन्होंने CIS के ऊपर भी मुकदमा दायर की थी। तो एक तो साफ है कि कहीं ना कहीं एक डर डर इस अथॉरिटी का है कि अगर असलियत क्या, क्या है ये पता चल जाए तो लोगों में UIDAI के प्रति और ये आधार के प्रति एक भावना पैदा हो सकता है कि ये ख़तरनाक है, तो इसीलिए दबाने की कोशिश हो रही है। पर इस बात को अगर छोड़ दे, UIDAI ने कहा क्या है इस ट्रिब्यून के लीक के बाद, उन्होंने कहा कि हमारी बायोमेट्रिक डेटा जो है वो सुरक्षित है, पर ये नहीं कहा कि और जितने डेटा है वो सुरक्षित है। तो वो खुद मान रहे हैं कि सिर्फ वही डेटा सुरक्षित है जो बायोमेट्रिक है, मतलब कि आपका रेटिना स्कैन, आँख का स्कैन जो है और आपका फिंगरप्रिंट, ये सुरक्षित है। और कह रहे हैं कि दूसरे जो डेटा है एक हिसाब से मान रहे हैं कि दूसरे डेटा सुरक्षित नहीं है।
पर ये बायोमेट्रिक, UIDAI तो कह रहा है कि बायोमेट्रिक डेटा सुरक्षित है, पर अगर हम बात करें बायोमेट्रिक डिवाइसेस की जिनसे हम मतलब ये डेटा इकट्ठा किया जाता है, उसमें भी वो एकदम नीचे लेवल पे कलेक्शन होता है, तो क्या वो डिवाइसेस में जो डेटा है वो आ, आ, मतलब सच में सुरक्षित है भी या नहीं?
खैर, ये बहुत बड़ी बात है कि जो डिवाइसेस हैं वो कंप्यूटर से कनेक्टेड है, उनकी छोटे से लैपटॉप या पीसी से कनेक्टेड है। अब उनकी डिवाइस जो पढ़ता है, जो सॉफ्टवेयर उसको पढ़ता है, वो उसकी ऑपरेटिंग सिस्टम के नियंत्रण में ये पढ़ता है। तो उस वक्त ये संभव है क्या कि उस डिवाइस से जो पढ़ रहा है उसकी कॉपी बना के वहाँ रख दी जाए? ये संभावना ज़रूर है।
इसके बाद जब वो पढ़ता है डिवाइस को कंप्यूटर, तो उसको एनक्रिप्ट करता है। इसका मतलब है इस तरह से वो रखता है जो कोई पढ़ नहीं सकता, कि वो उस कंप्यूटर से उस एनक्रिप्टेड डेटा अगर आप ले तो उससे आपको ना आयरिस का ना फिंगरप्रिंट के बारे में आपको जानकारी मिलेगी, क्योंकि वो एनक्रिप्शन ऐसा है उसको सिर्फ जो उनकी सेंट्रल रिपॉजिटरी है वहीं पर उसको पढ़ी जा सकती है और कहीं नहीं पढ़ सकते। पर सवाल यह है क्योंकि एक साधारण कंप्यूटर एक साधारण ऑपरेटिंग सिस्टम के तहत इन डिवाइस ड्राइवर्स को नियंत्रित किया जाता है, ये ज़रूर संभव है उसके अंदर आप कुछ करें जिसके तहत कॉपी रखी जा सकती है। दूसरी बात, अब जो सुरक्षित जो डेटा है, जो एनक्रिप्टेड है, उसको भी अगर रखते हैं तो उस पर नियम यह है कि 24 घंटा से ज़्यादा उसको आप नहीं रख सकते। क्या 24 घंटा से ज़्यादा रखी जा सकती है? ये नियम का मतलब क्या है? नियम क्या ऐसी चीज़ है जो इंसान खुद करेगा, ये सॉफ्टवेयर के अंदर होगा, क्या सॉफ्टवेयर को बदला जा सकता है? ये सवाल जो है खड़ा है, और इसीलिए खड़ा है कि इन पूरे जो इकोसिस्टम इसके लिए है उस पे जगह जगह पे अलग-अलग वेंडर्स इस पे काम कर रहे हैं और उसको बदलना बड़ा आसान है। मैं इस बात को मानता हूँ कि अभी तक इस पर प्रमाण नहीं है कि उनकी जो सेंट्रल रिपॉजिटरी है जहाँ पर सब बायोमेट्रिक डेटा है उसका सिक्योरिटी कहीं पे उल्लंघन हुआ है। मैं इस चीज़ को मानता हूँ, अभी तक ऐसा कोई सबूत हमें मिला नहीं है। पर इकोसिस्टम के अंदर जो आपने कहा कि एकदम निचला स्तर में जहाँ पर आपकी फिंगरप्रिंट आप देते हो या आपका रेटिना स्कैन होती है, तो इसको जब आप कलेक्ट करते हैं, इसके बाद उनको कलेक्ट करके रखना, उनकी कॉपीज बनाना, एनक्रिप्टेड डेटा को रखना, दूसरे किसी को देना, ये हो सकता है क्या? इसके बारे में ज़रूर बहुत सारे प्रश्न चिन्ह अभी है।
और आपने अभी ये बात कही कि CIDR जो सेंट्रल रिपॉजिटरी है जिसमें सारा डेटा आखिर स्टोर्ड है, उस पर अभी तक कोई सवाल नहीं उठाए गए हैं। पर उसकी भी ये बात है कि वो जो कंपनी जिसने CIDR को बनाया उसके उनके लिंक्स CIA के साथ है, जो अमेरिका की सेंट्रल इन्वेस्टिगेटिव एजेंसी है। तो उस बात पे अगर हम बात करें तो शायद वो डेटा भी इतना सुरक्षित हम नहीं कह सकते।
ये कह सकते हैं कि CIA के पास क्या बैकडोर है जिसके ज़रिए बायोमेट्रिक डेटा CIA ले सकता है नहीं, इस पर भी प्रश्न चिन्ह इसीलिए है कि कोई भी सॉफ्टवेयर एक कॉम्प्लेक्स जो उस, उसका आर्किटेक्चर है उसके अंदर बैकडोर है या नहीं है बताना बड़ा मुश्किल है। और क्या इस तरह के कोई सिक्योरिटी चेक हुआ है या हो सकता है, ये भी इसके ऊपर भी प्रश्न चिन्ह है। पर मैं दूसरी चीज़ पे आपका ध्यान ले जाना चाहूँगा कि अगर मान ले कि CIA के अलावा इसको और कोई ले नहीं सकता, अगर इसको मान ले, पर यह सवाल हमारे सामने ज़रूर है कि ट्रिब्यून के इस केस के बाद CIDR ने या UIDAI authority ने घोषणा किया कि हम जो युवा इसके साथ जो बातचीत करेंगे उसके लिए एक अलग नंबर होगा जो कि आप ऐसे ही जनरेट कर सकते हो। एक तो ये कहा, हाँ, वर्चुअल आईडी होगा, आधार नंबर नहीं, वर्चुअल आईडी के ज़रिए आप बातचीत कर सकते हो हमारे आधार के इकोसिस्टम को, बैंक से, किसी से, किसी टेलीफोन कंपनी से, जो आपके जहाँ पर अकाउंट रहता है, ऐसे बहुत सारी चीज़ आप वर्चुअल आईडी से कर सकते हो। सवाल है कि वर्चुअल आईडी जनरेट करने का क्षमता मेरे ख्याल से दो से पाँच परसेंट से ज़्यादा लोगों का नहीं है। जो आम अगर आप बात करेंगे कि मनरेगा से लेकर हर जगह पे हमारे अंगूठा और रेटिना स्कैन होगा जब बात करते हैं, उनको कहे कि आप वर्चुअल आईडी जनरेट कर लो तो ये संभव नहीं है। दूसरी बात, अब उन्होंने कहना शुरू कर दिया है कि फेशियल रिकग्निशन होगा। तो फेशियल रिकग्निशन सॉफ्टवेयर जो है, अभी तक तो इसका ये हालत है कि अगर आप दक्षिण भारतीय, ये तो आप अफ्रीका कोई इंसान को गूगल को पूछे ये फेस जो है इसको रिकग्नाइज करके बताइए है क्या, ये क्या एक कहीं स्टैचू है, इंसान है और कुछ है, तो उसको तो गोरिल्ला चिन्हित करता है। गूगल के साथ हुआ है। तो जो जितने अफ्रीकन अमेरिकन्स है और अफ्रीकन्स है जो जिनका रंग काला है, उनको वो गोरिल्ला घोषित करने लगा था। इसके बाद उन्होंने सॉफ्टवेयर को, कोड को चेंज करना पड़ा, ये नहीं कि रूल्स को चेंज किया, कोड को चेंज करना पड़ा, नहीं तो ये बदल गूगल बदल नहीं पा रहा था। अभी चीन में इसका ये हुआ है कि एप्पल फ़ोन ने, ये आईफोन जो है उस पर एक फीचर डाला था कि वो फेशियल रिकग्निशन से फ़ोन अनलॉक हो जाएगा, आपका शक्ल देख के फ़ोन अनलॉक कर देगा अपने आप सॉफ्टवेयर के ज़रिए। तो सब चीनियों को उन्होंने एक ही समझा। तो ये तो फेशियल रिकग्निशन सॉफ्टवेयर की खाल है उन कंपनियों के साथ जो कि इसमें अगुवाई कर रहे हैं विश्व में, एप्पल और गूगल, इनकी ये हाल है। तो हम कहें एक हफ्ते में फेशियल रिकग्निशन सॉफ्टवेयर ये लगा देंगे और कह रहे हैं कि मेरे ख्याल से जून जुलाई तक हर जगह पे चल जाएगा, ये तो बेवकूफ़ी की बात है। इससे ये भी लगता है कि डर इतना ज़्यादा इनमें फैला हुआ है, किसी तरह लोगों को शांत करने के लिए, तसल्ली के लिए ये सब बातें करी जा रही है। मैं समझता हूँ कि सबसे बड़ा सवाल ये नहीं है कि हमारी प्राइवेसी चली जाएगी, हमारे ऊपर सर्वेलेंस होगा, ये ज़रूर सवाल लोगों पे है, बुनियादी अधिकारों की बात ज़रूर है, पर इससे बड़ा सवाल इस वक्त खड़ा हुआ है जो इसको वो सामना करना चाहते हैं, जो वर्चुअल आइडेंटिटी से लेकर फेशियल रिकग्निशन की इसीलिए बात कर रहे हैं कि बायोमेट्रिक डेटा के अलावा हर चीज़ खुल गया है। इसका मतलब कोई भी इन चीज़ों, इन तथ्यों को, इन जो और डिटेल्स है उनको इकट्ठा कर सकता है। अगर कर सकता है, उसके ज़रिए आपका फ़ोन नंबर क्या है, आपका बैंक अकाउंट क्या है, आपका पर्सनल जो चीज़ें हैं वो सब वो जान सकता है। अगर जान सकता है तो सवाल यह है कि इसको अगर आधार के ज़रिए आप फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस करना चाहते हो, अगर ये इच्छा है आपकी, तो एक दूसरे के फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन के लिए आधार नंबर चाहिए। वो वर्चुअल आईडी से नहीं हो सकता। पंद्रह मिनट के आईडी से आप वर्चुअल ट्रांजैक्शंस, इस तरह के ट्रांजैक्शंस नहीं कर सकते हो। सवाल है कि बुनियादी फाइनेंशियल इंफ्रास्ट्रक्चर अगर आधार पे आधारित करना है आपको, तब उसमें आपकी जो सिक्योरिटी होनी चाहिए वो सिक्योरिटी कतई नहीं है, ये साफ हो गया। बायोमेट्रिक अभी तक सुरक्षित है, इसको भी अगर मानेंगे तो अगर बायोमेट्रिक की इतनी कॉपीज अगर हर जगह पे हो सकती है तो इससे अगर आप बैंक अकाउंट पे जाना चाहेंगे तो वो भी एक खतरनाक बात है। और सबसे बड़ी बात जो अभी खुल के आई है कि जो मोबाइल ऐप UIDAI ने अथॉरिटी जो दिया है, बांटा है, जो कोई भी सर्विस प्रोवाइडर उसको लेके अपने सर्विस में लगा सकता है, उसके अंदर सिक्योरिटी में बहुत सारे खामियां है। सिक्योरिटी होल कहना बल्कि गलत होगा, सिक्योरिटी होल नहीं है, सिक्योरिटी के एक बहुत बड़ा आ, क्या कहेंगे उसका ब्लैक होल कहे और भी कुछ कहे तो कम होगा। एक खोसला लैब्स की बनाई हुई है और वो लगता है कि जो पब्लिक कुछ कोड स्निपेट होता है जो हर जगह पे मिलता है, जिसके ज़रिए आप अपना कोड उस पर लगा सकते हो, उसका वो कोड स्निपेट लेके उसी तरह उस पर लगा दिया है और उसके अंदर कोई हेराफेरी थोड़ा सा भी बदलाव नहीं किया है, तो वो पब्लिक कोड है एक हिसाब से। और पासवर्ड उससे जो जनरेट होती है, पासवर्ड क्रैक करना बड़ा आसान है। इसका मतलब आपका फ़ोन अगर चोरी हो गया तो एक घंटे के अंदर आपका बैंक अकाउंट भी खाली हो सकता है, क्योंकि हर चीज़ उसमें स्टोर्ड जो है उस मोबाइल पे, उससे आपके बारे में जानकारी पाना, आपके पासवर्ड करना, आपके इस पासवर्ड के ज़रिए आपके बैंक अकाउंट तक पहुंचना, ये मामूली सा काम हो जा रहा है। तो इस तरह के एक आधार का जो इकोसिस्टम है, मुझे लगता है ट्रिब्यून का ये केस और दूसरा जो एक फ्रेंच सिक्योरिटी एक्सपर्ट ने जो अभी पाँच छः दिन पहले उन्होंने जो अपने बयान दिया ट्विटर में और उसने डिटेल्स दिया है, बड़ा गहराई से उसका निरीक्षण करके उन्होंने डिटेल्स दिया है। कोड जो है उसने कहा है कि एक स्कूल प्रोजेक्ट जैसा लगता है, और मैंने उन, उस कोड को देखा है, उसके अंदर जो उन्होंने कोड स्निपेट पेश किया है उसको अगर आप देखें तो एक हिसाब से लगता है कि ये पूरा आधार का जो इकोसिस्टम जिसे कह सकते हैं, जिसके ज़रिए हम बैंक अकाउंट को लिंक करना चाहते हैं, हमारे हर चीज़ को लिंक करना चाहते हैं, गैस की सब्सिडी को लिंक करना चाहते हैं, ये पूरी तरह से एक लीकी इंफ्रास्ट्रक्चर बना हुआ है जिस पर कोई सुरक्षा है ही नहीं। और इसके और भी जो बड़ा खतरा जिसके बारे में लोग चुप हैं, जो जो भी हमें सोचना चाहिए, जो बुनियादी सर्विस इसमें दे रहे हैं, जैसे एयरटेल जैसे कंपनी, जिसको कहा जा रहा है कि हर एयरटेल को फ़ोन को एयरटेल से आपका आधार से लिंक करना पड़ेगा, हमारे ऊपर ये बाध्यता है इस वक्त, सरकार कह रही है कि हमको करना ही पड़ेगा, पर ये बाध्यता अगर है तो एयरटेल इस बाध्यता का फ़ायदा ये उठाया कि उन्होंने गैस की सब्सिडी एयरटेल के बैंक जो अकाउंट में ट्रांसफ़र कर दिया, क्योंकि आधार से लिंक करते वक्त वो भी पूछा कि आपका एयरटेल एक बैंक अकाउंट भी खोल दिया हमने, इसमें भी हाँ कर दीजिए कि आपको गैस की सब्सिडी उसमें जाएगी। तो ये इसको देखते हुए खतरनाक इस चीज़, खतरा इससे भी है कि जितने हमारे सर्विस प्रोवाइडर्स हैं वो हमसे क्या करवा रही है वो हमको मालूम नहीं है। और ये सिर्फ बाहर के लोगों की सिक्योरिटी हैकिंग की बात कर रहे हैं, इसकी बात नहीं है, अंदर के लोग इसमें लिए क्या करेंगे ये सवाल है। और सोच लीजिए ज़रा कि हमारे पास एक लाख ई के वाई सी वाले हैं, जो एक के आई केंद्र खुले हुए हैं, आधार के केंद्र खुले हुए हैं, सरकार खुद मानती है उसमें से चालीस पचास हज़ार जो है वो रिलायबल नहीं है, इसीलिए उनका लाइसेंस कैंसिल कर दिया।
और कुछ को वो अब ये भी कह रहे हैं कि गवर्नमेंट ऑफिसेज के अंदर लेके आएंगे, पर वो भी कितना मुमकिन है नहीं है।
सब पता नहीं है। दूसरी बात, और सर्विस प्रोवाइड जो करते हैं उसका संख्या भी बहुत और भी है, तो इसको लेके करीब इस वक्त 30 से 40 लाख लोगों के पास आधार इकोसिस्टम के अंदर ये क्षमता है कि कोई भी चीज़ जानना, और उसकी जो सिक्योरिटी है ट्रिब्यून के इस केस से साफ है, उसकी सिक्योरिटी बहुत मामूली सी है। सो सिर्फ बाहर के लोग इसको क्रैक करेंगे, सिक्योरिटी को, प्राइवेसी को क्रैक करेंगे, हमारे बैंक अकाउंट खाली करेंगे, ये सवाल नहीं है। सिर्फ सवाल ये भी है जितने सर्विस प्रोवाइडर्स के हैं वो सिस्टम के अंदर है, उनकी सिक्योरिटी लेवल क्या है ताकि उनसे हम सुरक्षित रहें, इसके बारे में बहुत बड़ा सवाल खड़ा हुआ है। तो मैं समझता हूँ कि अगर इसके सरकार की पैसा इसमें नहीं होता, सरकारी इसमें क्या कहते हैं, सरकारी तंत्र जो है इससे इस तरह से जुड़ा नहीं होता, कोई और कंपनी इस तरह का काम करती, आज, आज तक तो उसको कटघरे का हम कटघरे में खड़े करते और सवाल करते, आप हमारे साथ सिर्फ नाजायज़ ही नहीं कर रहे हो, आप हमारे साथ फ्रॉड कर रहे हो। तो मैं समझता हूँ हमें सर्वेलेंस की बात इस वक्त थोड़ा सा ताक पे रख के ये भी सोचना चाहिए, हर चीज़ आधार के साथ जुड़ना, सब कुछ आधारित आधार पे करने का देश के लिए बहुत बड़ा आर्थिक खतरा है। और आज हमारे बैंकिंग सिस्टम को अगर कोई बाहरी शक्ति डुबोना चाहता है, सोच लीजिए कि इतने सुराख हमने छोड़ दिए हैं आधार के ज़रिए कि इस बैंकिंग सिस्टम को ले डूबना बहुत दिक्कत की बात नहीं है। इस ट्रिब्यून और इस फ्रेंच सिक्योरिटी एक्सपर्ट की जो हमको दिखाया है, उससे लगता है कि देश के सामने बहुत बड़ा खतरा इन चीज़ों से भी है, न कि सिर्फ सर्वेलेंस और सरकारी सर्वेलेंस की।
और अब बात करी जाए कि ये बात अभी मतलब सुप्रीम कोर्ट में अब जो ये केस चल रहा है इसके ऊपर, तो उस पर आपको क्या लगता है उसका क्या रिज़ल्ट होगा? कुछ सुप्रीम कोर्ट इस पर अब एक्शन लेगी या नहीं लेगी, इस बात को वो ढंग से सोचेंगे या नहीं?
देखिए, सुप्रीम कोर्ट इस चीज़ को देख रही है कि आधार से लिंक करना क्या हमारे बुनियादी अधिकारों के खिलाफ है। मैं समझता हूँ ये अलग प्रश्न है। मैं दूसरा प्रश्न पूछना चाहता हूँ जिसको सुप्रीम कोर्ट ज़रूर इसको जब देखेंगे उसको मद्देनज़र रखेंगे, पर मैं दूसरा प्रश्न पूछना चाहता हूँ, हर चीज़ इस तरह से लिंक करना हमारे लिए आर्थिक संकट, दूसरे किस्म के संकट क्या बढ़ा नहीं रही है? तो इस पे ये नहीं लग रहा है क्या कि अगर हम इस तरह के हर चीज़ लिंक कर दें तो हमारे देश की आर्थिक जो आधार है उस पर खतरा ना पैदा होगा, हमारे बैंक अकाउंट्स खाली होने का खतरा ही नहीं बढ़ेगा क्या? तो मैं समझता हूँ यही वजह है कि हर चीज़ को किसी भी देश ने आज तक इस तरह से जोड़ा नहीं है, क्योंकि डेटा को अलग-अलग साइलोज में रखना, अलग-अलग जगहों पे रखना सिक्योरिटी हिसाब से सही है। सबको इकट्ठा जोड़ देना सिक्योरिटी के हिसाब से एक जगह पे अगर सुरंग निकल आया, एक जगह पे सुराख अगर किसी ने छेद कर दिया तो मतलब पूरा सिस्टम कॉम्प्रोमाइज्ड हो जाता है। इसीलिए किसी भी देश इसके बारे में इतना पहलकदमी नहीं किया, थोड़ा सा करके छोड़ दिया है, क्योंकि सबको लगा हर चीज़ को जोड़ने में खतरा बहुत ज़्यादा है। और एक बुनियादी सिक्योरिटी रिस्क सभी सिक्योरिटी एक्सपर्ट जो कंप्यूटर और डेटा से डील करते हैं तो उनको ये मालूम है। ये जो सरकार की तरफ से एक विश्वास है कि हर चीज़ नागरिक के बारे में मालूम होना चाहिए, इसका खतरा ये है कि सिर्फ सरकार को नहीं, बहुत सारे लोगों को मालूम पड़ जाएगा हर चीज़। और अगर वो मालूम पड़ गया तो खतरा देश के लिए ये नहीं है कि हमारे यहाँ कुछ गड़बड़, पैसा, सरकार के पैसा किसी गलत अकाउंट पे चला जाएगा। खतरा ये है कि इसके ज़रिए हमारी पूरी यहाँ पर जो आर्थिक व्यवस्था है उसके अंदर सेध डालने की संभावना बहुत बढ़ाई जाएगी। मैं तो इस बात से बहुत ज़्यादा चिंतित हूँ।
हमें भी यही कहा जाता है कि आपके अलग हर अकाउंट पे अलग अलग पासवर्ड इस्तेमाल करना चाहिए, एक ही पासवर्ड हर जगह नहीं डालना चाहिए। तो प्रबीर, धन्यवाद हमसे इस बारे में आज बात करने के लिए। आज के लिए हमारे पास इतना ही समय है। न्यूज़ क्लिक पे आने के लिए आपका शुक्रिया।